Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Green Egg Masala Curry। बहुत ही आसानी से और बेसिक इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके हम इस रेसिपी को बनाएंगे और टेस्ट में भी ये बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Green egg masala curry बनाने के लिए हमने यहाँ पर नौ उबले हुए अंडे लिए हैं। इन अंडों को हमने सेंटर में से कट कर लिया है, यानी कि हमने एक अंडे में से सिर्फ दो पीसेस किए हैं। तो इस ग्रेवी का मसाला तैयार करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ की प्याज ली है। प्याज को हमने थोड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। साथ ही में हमने यहाँ पर एक कप हरा धनिया लिया है। तो हरे धनिए को हमने इसकी डंडी के साथ ही लिया है क्योंकि इसमें फ्लेवर होता है। और हमने दस छोटी हरी मिर्च ली है। अगर आप थोड़ा कम स्पाइसी रखना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम कर दें। अब मिक्सी जार में इन तीनों को पीसकर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब एक पैन में चार टेबलस्पून तेल गरम करने के बाद हम इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड कर देंगे। कुछ सेकंड्स तक जीरे को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ प्याज, हरे धनिए और हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही में इसमें हाफ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और प्याज के कच्चेपन को दूर होने तक हम इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। देखिए, प्याज, हरे धनिए और छोटी हरी मिर्च को पीसने के वक्त आप इसमें दस से बारह काजू भी ऐड कर सकते हैं। प्याज का कच्चापन दूर होने तक हमने हाई फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। तो हमने इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर दिया। अब एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर कुछ देर तक और भूनेंगे। तो सारे सूखे मसाले ऐड करने के बाद हमने इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और भून लिया है। तो आप देख सकते हैं कि मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें दो टेबलस्पून मलाई ऐड करेंगे। देखिए, आप यहाँ पर मलाई की जगह दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इस मसाले के साथ हमने मलाई को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी कितनी गाढ़ी या पतली रखनी है उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर दें। तो हमने एक कप पानी ऐड कर दिया। अब हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आने के बाद हम इसमें बॉईल किए हुए अंडे ऐड कर देंगे और अंडों को इसके साथ हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो हमने इसमें अंडे ऐड करने के बाद हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए इसे और पका लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे। तो खाने के लिए तैयार है green masala egg curry. Video पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।